Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग Reptiles के कॉमन नेम के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए हम लोग Reptiles के कॉमन नेम के बारे में स्टडी कर लेते हैं। जैसे कई सारे Reptiles के अदर कॉमन नेम होते हैं, तो चलिए हम लोग उसके बारे में जान लेते हैं। तो पहला है टेस्ट्यूडो। टेस्ट्यूडो को टर्टवाइज बोलते हैं, टर्टवाइज के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है डर्मोकिलस। डर्मोकिलस को लीदर बैक टर्टल भी बोलते हैं, लीदर बैक टर्टल के नाम से भी जानते हैं। ट्राइयोनिक्स को सॉफ्ट सेल्ड टर्टल भी बोलते हैं, ट्राइयोनिक्स को सॉफ्ट सेल्ड टर्टल के नाम से भी जानते हैं। और क्लियोनिया को ग्रीन टर्टल बोलते हैं, क्लियोनिया को ग्रीन टर्टल के नाम से भी जाना जाता है। और नेक्स्ट है कचयुगा। कचयुगा को टेरापीन बोलते हैं, कचयुगा Reptiles को टेरापीन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है स्फिनोडान। स्फिनोडान को टोरोटा बोलते हैं, स्फिनोडान को टेरोटा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है हेमीडेक्टाइलस। हेमीडेक्टाइलस को वाल या हाउस लिजार्ड बोलते हैं, हेमीडेक्टाइलस को वाल या हाउस लिजार्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है कैलोटिस। कैलोटिस को गार्डन लिजार्ड भी कहते हैं, कैलोटिस को गार्डन लिजार्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है यूरोमेस्टिक्स। यूरोमेस्टिक्स को स्पाइनी टेल लिजार्ड भी बोलते हैं, इसको स्पाइनी टेल्ड लिजार्ड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कैलोटिस। कैलोटिस को गार्डन लिजार्ड बोलते हैं। नेक्स्ट है ड्रैको। ड्रैको को फ्लाइंग ड्रैगन भी बोलते हैं, ड्रैको को फ्लाइंग ड्रैगन नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है फाइरिनोसोमा। फाइरिनोसोमा को हॉर्न्ड टोड बोलते हैं, फाइरिनोसोमा Reptiles को हॉर्न टोड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है मेबुया। मेबुया को सिंक के नाम से भी जाना जाता है। और नेक्स्ट है वेरेनस। वेरेनस को मॉनिटर लिजार्ड बोलते हैं, वेरेनस Reptiles को मॉनिटर लिजार्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हेलोडर्मा। हेलोडर्मा को गीला मॉन्स्टर या बीडेड लिजार्ड कहते हैं, हेलोडर्मा को गीला मॉन्स्टर भी बोलते हैं या बीडेड लिजार्ड के भी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है ऑफियोसरस। ऑफियोसरस को ग्लास स्नेक कहते हैं, ऑफियोसरस के को ग्लास स्नेक के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट है एंगुइस। एंगुइस को स्लो वार्म या ब्लाइंड वार्म भी कहते हैं। एंगुइस Reptiles को स्लो वार्म या ब्लाइंड वार्म के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है राइन्यूरा। राइन्यूरा को वार्म लिजार्ड बोलते हैं। राइन्यूरा Reptiles को वार्म लिजार्ड के भी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है युग्यूना। इग्यूना को कोलर्ड लिजार्ड भी बोलते हैं। इग्यूना को कोलर्ड लिजार्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है टिप्लोप्स। टिप्लोप्स को ब्लाइंड स्नेक बोलते हैं। टिप्लोप्स लिजार्ड को ब्लाइंड स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है टाइफस या जेमिनीज। जेमिनीज को रेट स्नेक भी बोलते हैं। जेमिनीज को रेट स्नेक नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है ट्रोपिडोनोटस। ट्रोपिडो ट्रोपिडोनोटस को ग्लास स्नेक्स या पॉन्ड स्नेक्स बोलते हैं। ट्रोपिडोनोटस को ग्लास स्नेक या पॉन्ड स्नेक्स के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है लाइकोडॉन। लाइकोडॉन को वोल्फ स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है डेंड्रोफिस। डेंड्रोफिस को ट्री स्नेक भी बोलते हैं। डेंड्रोफिस को ट्री स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है ड्रायोफिस। ड्रायोफिस को वाइप स्नेक भी कहा जाता है। ड्रायोफिस को वाइप स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है इरिक्स जोहिनी। इरिक्स जोहिनी को सैंड बोआ के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है नाजा नाजा। नाजा नाजा को कोबरा बोलते हैं। नाजा नाजा को कोबरा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है नाजा हन्ना, जिसे किंग कोबरा भी बोलते हैं। नाजा हन्ना को किंग कोबरा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है बंगैरस। बंगैरस को करेत बोलते हैं। बंगेरस को करेत के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है वाइपर रसेली। वाइपर रसेली को पिटलेस वाइपर बोलते हैं। वाइपर रसेली को पिटलेस वाइपर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है एनसिस्ट्रोडान। एनसिस्ट्रोडान को पिट वाइपर बोलते हैं। एनसिस्ट्रोडान को पिट वाइपर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है क्रोटेलस। नेक्स्ट है क्रोटेलस। क्रोटेलस को रेटल स्नेक बोलते हैं। क्रोटेलस को रेटल स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हाइड्रोफिस। हाइड्रोफिस को सी स्नेक बोलते हैं। हाइड्रोफिस को सी स्नेक के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट है इनहाइड्रीमा। इनहाइड्रीमा को सी स्नेक के नाम से भी जाना जाता है। इनहाइड्रीमा को हम लोग सी स्नेक के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है माइक्रूरस। माइक्रूरस को कोरल स्नेक बोलते हैं, इसको कोरल स्नेक नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है क्रोकोडाइलस। क्रोकोडाइलस को मगर बोलते हैं, जिसे हम लोग मगरमच्छ बोलते हैं, उसको मगरमच्छ के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है एलिगेटर। एलिगेटर को एलिगेटर ही बोलते हैं, एलिगेटर का कॉमन नेम एलिगेटर ही है। नेक्स्ट है गैरिएलिस। गैरिएलिस को घड़ियाल, घड़ियाल जो होता है उसे हम लोग गैरिएलिस बोलते हैं और उसे हम लोग घड़ियाल के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग Reptiles के कॉमन नेम के बारे में स्टडी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप लोग को वीडियो कैसा लगा, और फ्रेंड्स आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो like share comment and subscribe कीजिएगा। Thanks everyone.